तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने अपने इस वाले फ़ोन से अपने इस वाले फ़ोन पे कॉल किया है तो इस कॉल को उठाने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी यहाँ पर रिसीव बटन नहीं है, कोई भी कट का बटन नहीं है, सिर्फ यहाँ पर इस कॉल को उठाने के लिए यहाँ पर फिंगरप्रिंट का ऑप्शन दिया गया है। यानी जब तक दोस्तों यहाँ पर मैं अपने फिंगरप्रिंट को टच नहीं करूंगा ना, तब तक मेरी कॉल को कोई भी नहीं उठा पाएगा। तो है ना दोस्तों काफ़ी कमाल की सेटिंग, यानी आपके अलावा आपकी कॉल को कोई भी नहीं उठा सकता और उस कॉल को उठाने के लिए आपका जो फिंगरप्रिंट है आपके टच की जरूरत पड़ने वाली है। तो ऐसे में ये सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन में करना चाहते हैं ना, ताकि अगर आप अपने फ़ोन को कहीं पर भूल जाते हैं, मान के चलिए आप अपने फ़ोन को घर पे भूल जाते हैं या फिर आप अपने फ़ोन को मान के चलिए कहीं पर भूल जाते हैं, दोस्तों के पास भूल जाते हैं, और ऐसे में उसी दौरान अगर आपके फ़ोन पर आपकी गर्लफ्रेंड का बॉयफ्रेंड का कॉल आ जाएगा ना, तो आपके अलावा उस कॉल को कोई भी नहीं उठा सकता। तो आपको डर भी नहीं होगा कि आपकी कोई जो बात है वो मतलब आपकी गर्लफ्रेंड से ना कर ले, बॉयफ्रेंड से ना कर ले, तो आपको किसी भी बात का कोई भी डर नहीं होगा क्योंकि आपकी कॉल को सिर्फ आप ही उठा पाएंगे। तो ये सेटिंग अगर आप भी अपने फ़ोन में करना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि कैसे ये जो सेटिंग है ना आप अपने फ़ोन में कर सकते हैं। तो ये जो सेटिंग है, सेटिंग के बारे बताने से पहले सबसे पहले आप सभी को इस वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। तो चलिए मैं आपको जल्दी से बता देता हूं कि कौन सी सेटिंग है और किस तरीके से ये जो सेटिंग है आप भी अपने फ़ोन में कर सकते हैं, ताकि दोस्तों आपके फ़ोन पे भी किसी का भी कॉल आएगा तो आपकी कॉल को आपके अलावा कोई भी ना उठा पाए, यानी आपके कॉल को उठाने के लिए फिंगरप्रिंट की जरूरत पड़े, ठीक है। तो ये जो सेटिंग है, सेटिंग को करने के लिए आप सभी को अपने फ़ोन में एक छोटी सी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन है और एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करेंगे ये आप जरूर से देख लीजिए, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा। अब डाउनलोड करके जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन करेंगे ना, तो यहाँ पर आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है। थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बैकग्राउंड कॉल में चले जाना है और यहाँ पर आपको एनिमेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप सभी के सामने काफी सारे एनिमेशन आ जाएंगे, तो जो भी एनिमेशन आपको अच्छा लगे वो एनिमेशन को आप यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने ये वाले एनिमेशन को यूज किया है, उसके बाद उसके ऊपर आपको टिक कर देना है। अब दोस्तों फिंगरप्रिंट वाली सेटिंग करने के लिए आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है, कॉल के ऊपर क्लिक करना है और कॉल के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो सबसे लास्ट में यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट वाला ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। ये ऑप्शन दोस्तों आप सभी को उसी फोन में मिलेगा जिस फोन में दोस्तों इन डिस्प्ले वाला फिंगरप्रिंट ऑप्शन होता है, उसी फोन में ये ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये सेटिंग के ऊपर आप टिक कर दीजिएगा। ये सेटिंग के ऊपर टिक करने के बाद जब भी दोस्तों आपके फोन पे किसी का भी कॉल आएगा, उसके बाद दोस्तों मतलब उस कॉल को उठाने के लिए ना आपके फिंगरप्रिंट की जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो सेटिंग है आप अपने फोन में कर सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा ये जो सेटिंग है आप सभी को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। Thank you.